हेलो इस्टूडेंट आपका स्वागत है हमारे खुब सूरत से चैनल सतीष चवान शड़ी पॉइंट में तो आज हम लोग पढ़ेंगे कच्छा 10 गडित पाठेक वास्टी संख्या जिसमें हम लोग प्रसनावली एक दसमलों तीन का कल आएंगे सल्यूशन तो इसके पीछले हमारे चैनल पे नए हैं तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर ले ताकि आप हमसे क्या हो जाएं क्योंकि हम अपने चैनल पर डेली बासे वीडियो चड़ा रहे हैं तो चलिए आज पढ़ेंगे हम लोग प्रस्नावली एक दसमलों तीन को हम लोग कैसे पढ़ेंगे हम लोग क्या करेंगे सबसे पहले समझेंगे प्रसनावली 1.3 में पढ़ना क्या है उसके बाद यह थोड़ा बेसिक समझने के बाद हम लोग चलेंगे उसके सल्यूशन पर ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं तो हमें प्रसनावली 1.3 में प्रसनावली 1.3 में पढ़ना है अपर्मे संख्याओं के बारे में किसके बारे में अपर्मे संख्या के बारे में कि थोड़ा सा मैं आपको एक रिकाल करा हूं कि अपर्मे संख्या क्या होती है ठीक है तो पहले हम बात करते थे वास्ट्विक संख्या की किसकी बात करेंगे वास्ट्विक संख्या की है थोड़ा सो ध्यान देंगे हमने बताया था आपको कि जो व्याश्तिक संख्या होती है दो संख्याओं से मिलके बनती एक प्रम्य करते यो कि एक लेने जो वास्त्य क्रों या वे दूर्व संख्यां से मिलकि बंती हैं एक परमे औरे ऊपर में हमने बता ws आपको कि पर मेर्वे संख्याय होती है जिने हम पी अपान क्यूं के रूप में सटेबर्मे संख्याय होती हैं जिने में पी आपान क्यूश के रूब में लिख सकते हैं जहां पी तथा क्यूश पुढांग खोते हैं और क्यूश not is equal to 0 होता है एपको अपर्मे संख्या के बारे में भी अताय था कि अपर्मे संख्या वे संख्या होती है जिने हम पी बटे क्यूंग के रुप में नहीं ले सकते उसे हम पर में संख्यान रच तो इस ही परवी शंखया के बारे में पढ़ना है लेकिन हें थोड़ा सा और जानकार लेकार ना आ कि मैं आपको इम्र बताता हूं कि हमने इसी का था ठीच है जिसे इस पेवर्ते की रूब में नहीं लिख सकते एक्जामपल था कि कोड़ी में के संख्यां क्या होती है अपर में होती है जैसे कोड़ी में 2 कोड़ी में 3 और कोड़ी में 5 यह सब संख्यां क्या है अपर में संख्यां कोड़ी में 3 क्या है अपर में संख्यां कोड़ी में 5 क्या अपर में तो यह तो हमने ऐसे बता दिया था कि कोड़ी में दू अपर में है कोड़ी में तीन और कोड़ी में पांच क्या अपर में लेकिन हमें इस लेशन में बैसिकली इस एक्सरसाइज में 1.3 में हमें सिद्ध करना है हमें प्रूफ करना है कि कोड़ी में दू अपर में संख्या होती है तो क्यों होती है कोड हमें क्या करना है इस exercise 1.3 में यह प्रूफ करना है कि करड़ी में दू अपर में संख्या है तो क्यों है करड़ी में तीन अपर में संख्या है तो क्यों है करड़ी में 5 अपर में संख्या है तो क्यों है की हैं कि हम भी पता है कि हाले जनक्राइब एक में करना है करना हैं तो मुझे लगता है आपको जोटा सब्सक्राइब वाले क्या है क्या थोड़ा सबस्द में हम इस चेप्टर में पढ़ने वाले क्या में मुझी संख्याओं कोches . मैं भुष एक सोगने थैसे कोड़ी में दूब भुषником करना है तो च्रेए चलिए स्टाट करते हैं कि अब अब हम आपर देखेंगे अब exercise 1.3 का पाला कोशन ठीक है इसका मैं पर चे बता दिया अब हम लोग करेंगे exercise 1.3 का इसलिएसन लुक्त परोटे क्या है और इसको साल्ब करते हैं ठीक अब लुक्त करा है कि सिद्ध कीलोंगे काड़ी में पांच वृत्य होता है यह संख्या होता है लेकिन बात रह गई इसको स्थ करने की तो चलिए करते हैं इसको सिद्ध değ तो ऐसे सवाल को हमें सिद्ध करना होता है तो हम क्या करेंगे सबसे पहले हम कड़ी में 5 को पर्मे संख्या माल लेंगे तो हम इसका उल्टा युल्टा मान कि क्या करेंगे है उल्टा मान चया करेंगे इसको थे विरोधा भास खकी तो इसको करेंगे घरीम पाच अंपता प पर में करना है किया पर है थो उसे को मालं लेंगे परभी बात बताएं अगर करी में पांच चया जो होती आ जो भी परभी परभी संख्या होती है आक स्क लेद यानिक हम यहां पर करणी में 5 को सब्सक्राइब करणी है अब जो symptoms होता है अधाउसा भाज ग्रूस अधा यहां पर मतलण समझेंसं को फ्राइम पोन्बर्स यह क्या होता है इसका कि इसलिए दीकत नहीं जो कोश्चन बोड में बहुत आता है इंपोर्टेंट है इसलिए इसको बढ़िया समझ लीजिए हमें कड़ियां 5 को अपरमे सिद्ध करना था तो हमने का आप कड़िया 5 को एक परमे संख्या माल लेजिए जब बढ़िया 5 परमे संख्या है तो इसे पी बटए क्यों के संख्या होती है जीनका मस अक्ता है मतलब की इनका मतलब की मतलब होगा कि 좀 याची किसा तारी और संख्या से नहीं नहीं नाएं जो किसा रॉषानी का कोई हुभायनिष्थ गुड़न ऐए मुखन्दन कौन अनगे चंक है कहा को आप सब्सक्राया मुखन कर देगा hizo 2-3 को कार दे 1 कार देगा 156 जोड़े को चोड़े कोई आई से कहा喔 दो और तीन का मतलू घा और वाष्या है तो हमें यह बस देखनाए की जो आप P और Q ले रहे हो हो वह सभाज अभाज अभाज इक मतलब जिनका मौसर या ओ एक ंभा फीनका मौसर या ओ बस इतित रहे बहुत है अब चलिए क्या करे इसका ऑदर गड़ा करिे तो कड़ी में 5 का Q में गुड़ा होगा, तो क्या आजाएगा, कड़ी में 5 Q बराबर P, आप क्या करिए, दोनों पच्छों का वर्ग करने पर, दोनों पच्छों का वर्ग करने पर, कड़ी में पांच के योगई तो 5 होजाएगा, चonian 5 का वर्ग का वर्ग क्या हो जाएगा, पी कवर पांच, हो जायकर नहीं, क्यों सक्वर बराबर क्या आजएगा, में और में मतलब कि जो पांच है यहां तो पांच को पांच को मतलब मतलब क्या है कि जो पांच है पी स्क्वार क्या कर रहा विभाजित कर रहा है मतलब कि यहां पर लिखेंगे दिग्राइब जो पांच है पांच पी स्क्वार को बिवाजित, कर रहा है, 5 क्या कर रहा है, π i2 को बिवाजित कर रहा है, तो जब 5 p i2 को बिवाजित करेगा, अतर 5 पांच पी को भी विवाजित करेगा पांच पी को भी विवाजित करेगा समझे यानि कि अगर पांच पी स्क्वाइर को काड़ देगा तो पांच पी को भी काड़ देगा यह पर में यह क्या है पर में पर में 1.3 में दिया गया है तो इस पर में को डिटेल में नहीं समझना है और वह और पांच पी स्कुर्च को और बाइद करेगा तू कुछ पी को भी लाइट कर देरा इतो जब 5 पी और 5 फीर मांसा चाहिए है यह है मतलब आफ्स specify तो रही है तूछ बार तो जा रहे होगी तो मालो सीटी जा रही है भात क्या हों जारी ठीक है पांसे भाग देने पर पी में चैर क्या रहा है थीक आप सुनों अपना पी का मन नीकाल लो यहांसे तो Actually किया जाएगा पांच सी अब पी का जो माना आया है आपका कि जो पी का मान आया है उसको उठाकि यह यह पर रख दो इसको है कि इसे में रख दो तो पी कम रखें तो 5 q2 बराबर मिटी स्कॉार यामर पर सिया तो 5 q twice बराबर एक कि कमान कितना ने data 5 c तो ट्रेज को एक रूख कर लगे भी स्कॉआर तो क्या हो गया आपका पांज के पचीश सी स्कॉआर पांच 14 कड़ गया तो बचा यहां से आपका q स्कॉाईर बराबर फांच 15 SE स्कॉआर ठेक आ आप यहां से क्या करिए पांच को इधर बेजिए तो आपको मिलेगा सी स्क्वाइर बराबर की स्क्वाइर बटे पांच देखिए क्या कि यार पांच को इधर बेजोगे तो क्यों स्क्वाइर बटे पांच जाएगा और किसका मारा गया सी स्क्वाइर आप यहां पर देखो तो C square बराबर Q square बटे 5, अब फिर वही कहानी कि 5 क्या करेगा Q square को विभाजित करेगा, 5 क्या कर रहा है Q square को विभाजित करेगा, तो जब 5 Q square को विभाजित करेगा, तो 5 Q को भी विभाजित करेगा, है कि नहीं, जब 5 Q square को विभाजित करेगा, तो 5 Q को भी विभाजित करेग मातलब यहीं है कि यहाँ से आपको सकते हो कि जो 5 है क्यूं को क्या में भी भाजित कर मैं क्या कर रहा है क्यूं को भी भाजित कर जैंक को this ऑने पर कोई एक नंबर और walे ऑडे कोई संथा जांड दुब के एकिव के लिए लिखो यह पर दोनों को पी बॉराबर क्या पाँच या सी हई है क्यों बॉराबर क्या पांच तो फिउस अगर आप देख़ो अगर सिसका dot पी का मज़ निकाला तो 5 लेकिन हम मैंसे क्या ह्ते हैं जिसका मौस यृखास यहां पर देखो पी और क्यू का मौसा कितना आगया पांच आगया तो बताओ गलत आगया कि नहीं हमने क्या माना था हमने माना था पी तथा कि उसा भाज है सभाजी का मतलब जिसका मौसा एक हो लेकिन हमने साल्व करते करते पी और क्यू का मौसा कितना ला दिया पांच तो बताओ गलत आगय यह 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 हमारे मानने की क्या है बिपरीत है यह हमारे मानने क्या है बिपरीत है अतर जो मानने हो क्या है गलत है अतर कड़ियंप पांच क्या है अपर में संग्या है कुछ ख incl. 5 को पर में माने हैं तो इसका मुष्व खो ने इसका मोस्व पांश हो रहा हुआ इसलिए क्यों होगा क्योंकि हमने गलत माना ही है इसलिए जब घरत माने हैं तो क्या सभी होगा पाज क्या होगा अपर में संख्या होगा तो यहीं पर करते हैं वीडियो समाप्त और जो भी कोशन बचे हैं उसको हम लोग अगले वीडियों कराएंगे तब तक की धन्यवाद अगर आप हमारे चैनल पे नहीं है तो प्लीज हम को सब्सक्राइब के लिए थैंक यू